हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। फिर से स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल टर्बो नेशन पर। जो सामने आप गाड़ी देख रहे हैं भाई, मारुति की इग्निस। भाई सामने से फ्रंट लुक ऐसे लगते हैं भाई कोई मिनी एसयूवी जैसे हो देखने में। एंड अगर बात करी जाए तो भाई पॉकेट फ्रेंडली एंड माइलेज बहुत अच्छा मिलता है गाड़ी में। एंड 1.2 लीटर का पेट्रोल इंजन मिल जाता है मारुति का, नेचुरली एस्पिरेटेड। एंड लुक की बात करी जाए तो भाई फ्रंट में हाइलोजन हेडलाइट सेटअप मिल जाता है गाड़ी में, क्रोम फिनिश की ग्रिल मिल जाती है गाड़ी में। फ्रंट से बात करें जाए तो फोग लाइट मिल जाती है, एडिशनल फोग लाइट लगी हुई है। एंड कोई भी भाई देख के नहीं बोल सकता कि गाड़ी का बेस मॉडल, जो कि कॉस्टिंग करता है पाँच लाख चौरासी हज़ार एक्स शोरूम की। भाई पाँच लाख चौरासी हज़ार में वन पॉइंट टू लीटर का नेचुरली एस्पिरेटेड मारुति सुजुकी का इंजन मिल जाता है। एंड अगर बात कही जाए टायर प्रोफाइल की तो भाई पंद्रह इंच के टायर प्रोफाइल मिल जाता है गाड़ी में, जो कि काफ़ी अच्छे रहने वाले हैं। आफ्टर मार्केट आप लोग अलॉय वगैरह लगा सकते हैं गाड़ी में। एंड भाई बेस मॉडल के होने के बावजूद भी भाई पहले जैसे आप लोग ऑल्टो में देखते थे काले काले बम्पर आते थे, बट भाई ये गाड़ी पूरी ऑल बॉडी कलर है। ओ आर वी एम पर भी बॉडी कलर में फिनिशिंग मिलती है, डोर हैंडल पर भी बॉडी कलर फिनिशिंग मिलती है। एंड रियर से लुक देखिए भाई, थोड़ा सा कूपे लुक में दे रखी है गाड़ी। एंड देखिए इसकी टेल लाइट्स मिल जाती हैं गाड़ी में। एंड पीछे से ही भाई कोई देख के नहीं बोल सकता बेस मॉडल है, क्योंकि भाई यहाँ पर सेंसर दे रखे हैं गाड़ी में, सिल्वर स्किड प्लेट मिल रखी है बम्पर पे, and request sensor, parking sensor मिल जाते हैं गाड़ी में चार रियर बम्पर पे। एंड देखिए भाई छोटा सा एंटीना भी मिल जाता है गाड़ी में एफएम रेडियो के लिए। तो चलिए अब गाड़ी के फ्रंट लुक इंटीरियर की तरफ चलते हैं। यहाँ से की से भी ओपन कर सकते हैं आप लोग गाड़ी मैनुअली। एंड भाई डोर की अगर मैं बात कर जाऊँ तो भाई टाटा पंच में देखा होगा आपने, बट यहाँ भी देखिए 90 डिग्री के डोर ओपनिंग मिलते हैं marutisuzukiignis में भी। एंड इंटीरियर की बात कर जाऊँ तो भाई ऑल ब्लैक इंटीरियर मिलता है गाड़ी में। And one litre bottle holder भी मिल जाता है, छोटी मोटी स्पेस भी मिल जाती है गाड़ी में आपको वन लीटर बॉटल होल्डर के साथ साथ। एसी के वेंट्स देखिए बहुत ही अच्छे हैं, बहुत ही यूनिक डिज़ाइन है। एंड गाड़ी का डिज़ाइन भी काफ़ी यूनिक रखा गया है, छोटी गाड़ी एंड भाई काफ़ी इंजन अच्छा परफॉर्मेंस देती है गाड़ी आप लोगों को। स्विफ्ट में इसमें बलेनो में सेम ही इंजन आता है आप लोगों का। एंड यहाँ से भाई एसी के कंट्रोल्स कर सकते हैं आप ब्लोअर को। एंड यहाँ पर आफ्टर मार्केट भाई इसमें कंपनियों ने लगा रखा है म्यूज़िक सिस्टम, बेस मॉडल में कोई भी सिस्टम नहीं आता है वैसे। यहाँ पर मिल जाता है आपका मैनुअल एसी, दो कप होल्डर, बारह वोल्ट का पावर सॉकेट मिल जाता है गाड़ी में। एंड ग्लव बॉक्स की बात करी जाए तो भाई डिसेंट साइज का ग्लव बॉक्स मिल जाता है गाड़ी में छोटी सी स्पेस के साथ। एंड सेफ्टी में मिल जाते हैं दो एयरबैग मिल जाते हैं गाड़ी में, फाइव स्पीड मैनुअल ऑप्शन मिल जाता है गाड़ी में, एंड ऑटोमेटिक का भी ऑप्शन मिल जाता है गाड़ी में। एंड भाई ये थोड़ी सी कॉस्ट कटिंग लगी कि वैनिटी मिरर नहीं दे रखे हैं गाड़ी में, वैनिटी मिरर छोटा सा दे देते तो बहुत अच्छा रहती शायद गाड़ी। एंड सीटिंग की बात कर जाऊँ तो काफ़ी कुशनी है सीटें, हेडरेस्ट भी मिल जाता है यहाँ पर फ्रंट में एडजस्टेबल।
एंड यहाँ पर मैनुअली गियर हाँ सॉरी हैंड ब्रेक मिल जाता है, वन लीटर बॉटल होल्डर मिल जाता है। तो चलिए अब बात करते हैं रियर स्पेस चेकआउट करते हैं गाड़ी का कि रियर में कैसी स्पेस दे रखी है। एंड यहाँ पर देखेंगे तो बहुत ही प्यारा सा अलग यूनिक मुझे लगा है यहाँ पर टच करने को, बहुत ही मेटेलिक सिल्वर फिनिश मिल जाती है। तो चलिए रियर प्रोफाइल चेकआउट करते हैं गाड़ी में रियर में कैसा स्पेस दे रखा है कंपनी ने। एंड भाई गाड़ी में बैठ के एक चीज़ मुझे बहुत ही पुराने ज़माने की याद दिलाती है। ये भाई जैसे हम लोग ऑल्टो वगैरह में अपने विंडोज़ अप एंड डाउन करते थे, पर भाई बेस मॉडल है तो पीछे ही दे रखे हैं बस। खैर फ्रंट में तो पावर विंडो मिल ही जाते हैं तो, बट इनका एक फ़ायदा है जल्दी से ख़राब नहीं होते ये। एंड पर बात करी जाए यहाँ पर तो लेग रूम भी अच्छा खासा मिल जाता है गाड़ी में। दो एडल्ट बहुत अच्छे से बैठ सकते हैं, तीन बंदे भी बैठ सकते हैं जो ज़्यादा हेल्दी ना हो, हेल्दी दो पर्सन आराम से बैठ सकते हैं गाड़ी में। एंड अगर बात करी जाए तो यहाँ पे सीट बेल्ट भी मिल जाती है रियर में आप लोगों को यहाँ पर। एंड यहाँ पर देखिए बॉडी कलर फिनिश मिल जाती है अंदर भी, काफ़ी अच्छा सा डिज़ाइन लुक दे रखा है यहाँ पर विंडो एरिया का। एंड बात करी जाए बूट स्पेस की तो बूट स्पेस में भाई काफ़ी सारा स्पेस मिल जाता है, तीन चार बैग आप आराम से कैरी कर सकते हो इस गाड़ी में, कोई इशू नहीं आएगा आपको। एंड फ्रंट फ्रंट का लुक देखेंगे आप रियर से तो कितना अच्छा प्रीमियम लगता है गाड़ी में रियर लुक। एक छोटा सा एंड्रॉयड ऑटो एप्पल कारप्ले और अच्छा सा लगाएंगे तो गाड़ी में और इन्हेंस आ जाएगा अंदर से लुक का। एंड सीटें काफ़ी कुशनी है, हेडरूम सफिशेंट मिल जाता है गाड़ी में, हेडरूम की कोई कमी नहीं होगी आप लोगों को। Thigh support and leg room, knee room भी आप लोगों को सफिशेंट मिल जाता है गाड़ी में। इस चीज़ के लिए आपको कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना पड़ेगा। एंड स्टेयरिंग व्हील थ्री स्पोक मिलता है। तो चलिए अब बात करी जाए फ्रंट ड्राइवर साइड डोर की। मैनुअली एंड आप लोग ऑटोमेटिक ओपन कर सकते हैं, रिमोट सेंसर की मिल जाती है गाड़ी में। एंड यहाँ पर छोटी स्पेस मिल जाती है गाड़ी में, पावर विंडो के दो कंट्रोल्स मिल जाते हैं। एंड स्टीयरिंग व्हील भाई नया डिज़ाइन का बहुत ही अच्छा सा यूनिक लगता है, क्यूट सा प्यारा सा। एंड चलिए बात करी जाए अगर तो हम क्या क्या फंक्शन मिलते हैं। एनालॉग स्पीडोमीटर मिलता है सिंगल एंड छोटी मोटी इन्फॉर्मेशन मिल जाता है। आरपीएम मीटर गाड़ी में नहीं मिलता है। एंड दो एयरबैग मिल जाते हैं सेफ्टी में इसमें हमारे को। एंड बाकी अगर बात करी जाए तो A B S E B D तो मिलता ही है हमारे को गाड़ी में, जो कि अब कंपनी में मैंडेटरी कर ही दिया है। यहाँ पर सिल्वर फिनिश मिल जाती है गाड़ी में। डेड पेडल नहीं मिलता है गाड़ी में, डेड पेडल आ जाता तो और अच्छी बात रहती शायद गाड़ी में, जो कि हाईवे पे ऑफ कंफर्टेबल बनाता है जर्नी। पाँच लाख चौरासी हज़ार की कीमत में आपको भाई पंद्रह साल फिटनेस के साथ मिल जाती है गाड़ी, जो कि पावर में रहने वाली है, अच्छी खासी पावर मिल जाती है गाड़ी में एंड माइलेज अच्छी खासी मिल जाती है गाड़ी में एंड फैमिली हैचबैक होने वाली है एंड गाड़ी छोटी मोटी जगह से इजीली निकल जाती है। तो भाई जो लोग 2024 में गाड़ी प्लान कर रहे हैं तो एक बार भाई मारुति इग्निस को जरूर कंसीडर करिए, शोरूम पर विजिट करिए, टेस्ट ड्राइव लीजिए एंड वीडियो को शेयर करिए ज़्यादा से ज़्यादा अपनी फैमिली फ्रेंड्स के साथ जो कि 2024 में गाड़ी प्लान कर रहे हैं। तब तक देखते रहिए टर्बोनेशन चैनल।